दोस्तों, क्या आपको पता है कि कंप्यूटर में अगर आपको एक्सपर्ट बनना है तो आपको कंप्यूटर सीखने से ही सिर्फ काम नहीं चलने वाला है। कंप्यूटर के जो इम्पोर्टेंट शॉर्टकट होते हैं उनको भी आपको ज़रूर सीखना चाहिए, उनके बारे में भी आपको ज़रूर पता होना चाहिए। तो आप सभी को कंप्यूटर में एक्सपर्ट बनाने के लिए जो कंप्यूटर में इम्पोर्टेंट शॉर्टकट होते हैं उनमें से 10 शॉर्टकट मैं आप सभी को इस वीडियो के अंदर सिखाने वाला हूँ और ये 10 शॉर्टकट आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप में से 90% लोग ऐसे होंगे जिनको इस शॉर्टकट के बारे में नहीं पता है। तो बहुत ही कमाल का ये वीडियो होने वाला है और उससे भी कमाल के ये शॉर्टकट है जिन्हें आपको ज़रूर जानना चाहिए। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो आप ज़रूर करिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शॉर्टकट नंबर वन, अगर आपको कंप्यूटर में नया फोल्डर बनाना होता है तो आप जनरली यही काम करते हो कि जिस भी लोकेशन में आपको नया फोल्डर बनाना है वहां पर जाने के बाद राइट क्लिक करने के बाद यहां पर जो है फोल्डर पे क्लिक करके फोल्डर बनाते हो। या फिर अगर आपने कोई फोल्डर को ओपन किया है वहां पर आपको मिलता है न्यू फोल्डर का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करके फोल्डर को यहाँ पर बनाते हो। लेकिन ये काम आप सिर्फ और सिर्फ एक शॉर्टकट से भी कर सकते हो। सबसे पहले आपको उस लोकेशन को ओपन करना है जहां पर आप नया फोल्डर बनाना चाहते हो। इसके बाद आपको जो है कीबोर्ड से एक शॉर्टकट प्रेस करना है, कंट्रोल और इसके बाद शिफ्ट को दबा लेना है और इसके बाद जो है एन बटन को दबाना है। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको बना करके दिखाता हूँ। मैंने जो है कंट्रोल शिफ्ट और एन बटन दबाया तो आप देखोगे यहाँ पर एक नया फोल्डर बन चुका है। इसी तरीके से अगर आपको कोई दूसरा फोल्डर भी बनाना है तो कंट्रोल शिफ्ट एन बटन को प्रेस करिए, ऑटोमेटिक एक नया फोल्डर बन जाएगा। यही काम अगर आप डेस्कटॉप पे करना चाहो तो कंट्रोल शिफ्ट और एन बटन प्रेस करोगे तो आप देखोगे यहाँ पर एक नया फोल्डर बन चुका है। शॉर्टकट नंबर दो, इस शॉर्टकट का इस्तेमाल करके आप चार से पाँच घंटे पुराने जितने भी टेक्स्ट को आपने जो है कॉपी किया है या फिर कट किया है उनको आप देख भी सकते हो, साथ में उन्हें पेस्ट करके कहीं पर यूज़ भी कर सकते हो। जैसे कि सबसे पहले हम यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसको कट करते हैं, फिर इसके बाद यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसको कट करते हैं, फिर यहाँ से लेकर के यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक सभी को कट कर दिया। अब अगर इन टेक्स्ट को हमें दोबारा से यूज़ करना हो तो आप क्या करोगे, विंडोज के साथ आपको we button को दबाना है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए विंडोज बटन है, इसको प्रेस करिए और इसके बाद आपको यहाँ पर एक we button मिल जाएगा, आपको इसको प्रेस करना होगा विंडोज के साथ we button. जैसे ही आप विंडोज के साथ we button को प्रेस करोगे तो आपके सामने जो है क्लिप बोर्ड ओपन हो जाएगा और जितने भी टेक्स्ट को आपने कॉपी किया होगा या कट किया होगा चार से पाँच घंटे पहले का, सब का सब यहाँ पर जो है दिखाई देगा। जिसको भी आप यूज करना चाहते हो बस उस पर क्लिक करिए, वो आ जाएगा। फिर दोबारा से अगर आपको किसी टेक्स्ट की जरूरत पड़ गई, फिर से विंडोज के साथ we button को दबा करके दूसरे टेक्स्ट को भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हो। शॉर्टकट नंबर तीन, ये शॉर्टकट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। जनरली दोस्तों क्या होता है कि हम बहुत सारी विंडो पर काम करते हैं, जैसे कि हमने जो है यहाँ पर ये ओपन कर लिया है, इसके बाद photoshop ओपन कर लिया है, इसके बाद क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है, इसके बाद माई कंप्यूटर ओपन कर लिया है, या पेंट ओपन कर लिया है, या फिर जो है ms word ओपन कर लिया है। मतलब ढेर सारी विंडो पर हमने जो है अपने स्क्रीन पर ओपन करके रखा है और हम बारी बारी से सभी विंडो पर काम कर रहे हैं। और अचानक से जो है कोई हमारे रूम में आ जाता है, उस कंडीशन में हमें एक ही बार में जो है सभी विंडो को मिनिमाइज करना है। तो इस कंडीशन में ये शॉर्टकट काम आता है विंडोज प्लस डी। आपको क्या करना है, कीबोर्ड से विंडोज बटन को दबाना है और इसके बाद जो है डी बटन को दबाना है, विंडोज के साथ डी बटन को दबाना है। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, मैंने विंडोज बटन को दबाया, इसके बाद मैंने डी बटन को दबाया, तो देखोगे एक ही साथ जितने भी हमने विंडो को ओपन किया था, जितने भी प्रोग्राम को ओपन किया था, वो सारे के सारे जो है मिनिमाइज होकर के टास्क बार पे आ गए हैं। यानी सिर्फ एक सेकंड का समय लगा हमें सारी विंडो को मिनिमाइज करने में। और अगर आप सिर्फ एक सेकंड में ही इन विंडो को मैक्सिमाइज करना चाहते हो तो दोबारा से आपको जो है विंडो के साथ डी बटन दबा देना है। यानी विंडो बटन जो आपने दबाई है विंडोज, उसको दबाने के साथ आपको डी बटन को दबा देना है। तो आप जितने भी विंडो पर काम कर रहे थे वो सारी की सारी विंडो जो है आपकी खुल जाएगी कुछ इस तरीके से। शॉर्टकट नंबर चार, ये शॉर्टकट तब हमारे ज़्यादा काम में आता है जब हम ढेर सारी विंडो पर काम तो कर रहे हैं, लेकिन हमें ये पता करना है कि कौन सी विंडो पर कौन-कौन सा काम चल रहा है और कौन-कौन सी विंडो खुली हुई है। यानी कंप्यूटर की एक ही स्क्रीन में सारी विंडो को आपको देखना है कि कौन-कौन सी विंडो खुली है, किसमें काम चल रहा है। तो ये शॉर्टकट आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है। इसके लिए आपको कीबोर्ड से विंडोज़ बटन को दबाना है और साथ में जो है आपको टैब बटन को दबाना है। यानी विंडोज़ के साथ टैब बटन दबाने से आप अपनी स्क्रीन में सारी विंडो को एक ही साथ देख सकते हो और किसी को ओपन करना चाहो तो उसको ओपन भी कर सकते हो। हमने जो है विंडोज़ बटन दबाया, इसके बाद टैब बटन दबाया, तो अभी के टाइम में आप देखोगे कि हमारे कंप्यूटर में जितनी भी विंडो ओपन हुई है वो सारी की सारी दिखाई दे रही है और यहाँ से हमको पता चल जाएगा कि हम कौन सी विंडो को ओपन किए हैं और किस विंडो में कौन सा हमारा काम चल रहा है। और जिस भी विंडो में आप यहीं से जंप करना चाहो तो बस उसको उस पर क्लिक कर दीजिए, वो विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी। शॉर्टकट नंबर पाँच, इस शॉर्टकट का इस्तेमाल करके आप डायरेक्ट अपने कंप्यूटर में माई कंप्यूटर फोल्डर को ओपन कर सकते हो या फिर कहें फाइल एक्सप्लोरर को ओपन कर सकते हो। इसके लिए आपको कीबोर्ड में जो है विंडोज बटन को दबाना है और साथ में आपको जो है ई बटन को दबाना है। विंडोज के साथ ई बटन को दबाने से आपके कंप्यूटर में फाइल एक्सप्लोरर ओपन होता है। विंडोज के साथ ई बटन दबाइए, फाइल एक्सप्लोरर ओपन हो जाएगा। जिस भी ड्राइव को आप ओपन करना चाहो आराम से जो है उसे ओपन करके उनमें जितने भी फोल्डर हैं उन सभी को यूज कर सकते हो विंडोज प्लस ई से। शॉर्टकट नंबर छः, ये शॉर्टकट आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जनरली दोस्तों, अगर आपको अपने कंप्यूटर में स्क्रीनशॉट लेना होता है तो बहुत सारे लोगों को तो पता ही नहीं है कि स्क्रीनशॉट कैसे लिया जाता है, और कुछ लोगों को अगर पता है तो वो पुराना वाला तरीका पता है, जो कि वो लोग स्टार्ट बटन पे क्लिक करते हैं। इसके बाद जो है यहाँ से स्निपिंग टूल सर्च करते हैं। स्निपिंग टूल को ओपन करने के बाद न्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ से जो है स्क्रीनशॉट इस तरीके से लेते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि आपको इस तरीके से स्क्रीनशॉट लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अपने कंप्यूटर पर किसी भी पोर्शन का स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो सबसे पहले तो आपको वो पोर्शन को ओपन कर लेना है जिसका आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो। आप किसी ब्राउज़र में काम कर रहे हो, वहां पर अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है या फिर जो है आपको अपने कंप्यूटर में किसी फाइल का स्क्रीनशॉट लेना है तो सबसे पहले आपको वो लोकेशन को जो है ओपन कर लेना है और इसके बाद आपको कीबोर्ड से जो है विंडोज शिफ्ट और एस बटन को दबाना है। आपको विंडोज दबा लेना है, इसके बाद शिफ्ट बटन को दबा लेना है और एस बटन को दबाना है, तो आपके कंप्यूटर में स्क्रीनशॉट हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको करके दिखाता हूँ। मैंने जो है गूगल का क्रोम ब्राउजर ओपन कर लिया है और मैं इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहता हूँ, तो मैं विंडोज शिफ्ट और एस बटन को दबाऊंगा। इसके बाद जो है मेरी स्क्रीन थोड़ी सी जो है डल हो जाएगी, थोड़ी सी काली हो जाएगी और जिस भी पोर्शन का आपको स्क्रीनशॉट लेना है बस वहां पर इस तरीके से सिलेक्शन बनाना है, कुछ इस तरीके से सिलेक्शन बनाने के बाद बस आपको छोड़ देना है। इसका स्क्रीनशॉट हो चुका है, यानी ये स्क्रीनशॉट आपके कंप्यूटर में सेव हो चुका है। देखने के लिए आपको क्या करना है, my computer open करना है और इसके बाद आपको यहाँ पर जो है पिक्चर नाम का एक फोल्डर मिलेगा और इसके बाद जो है स्क्रीनशॉट नाम का एक फोल्डर मिलेगा। जितना भी आप स्क्रीनशॉट लोगे इसी फोल्डर में जो है जाकर के सेव होता है। और यही नहीं, जब आप इस तरीके से स्क्रीनशॉट लोगे तो वो क्लिपबोर्ड में भी सेव हो जाता है। मैं आपको पेस्ट भी करके दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर आ जाता हूँ, विंडोज के साथ we button को प्रेस करेंगे। देखिए जो अभी हमने स्क्रीनशॉट लिए हैं वो सारे के सारे क्लिपबोर्ड में सेव हो चुके हैं। जिस भी स्क्रीनशॉट को आप पेस्ट करना चाहो बस उस पर क्लिक कर दीजिए, वो स्क्रीनशॉट जो है कॉपी हुआ रहेगा, इसलिए जहां पर भी आप पेस्ट करोगे वो पेस्ट हो जाएगा। तो दोस्तों हमने जो है टोटल छह शॉर्टकट को जान लिए हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी फायदा हो सके। और ऐसी ही वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना दोस्तों। शॉर्टकट नंबर सात, अगर आपको कभी अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में इमोजी इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़ी तो उस कंडीशन में ये शॉर्टकट आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है। इस शॉर्टकट को इस्तेमाल करने के लिए आपको जो है कीबोर्ड में विंडोज के साथ जो है सेमी कॉलन बटन को दबाना है या फिर आप कहो फुल स्टॉप बटन को दबाना है। इन दोनों बटन में से आप कोई भी एक बटन प्रेस कर दोगे आप अपने कंप्यूटर में इमोजी को इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पर हम विंडोज के साथ फुल स्टॉप बटन को दबाते हैं तो अभी के टाइम में आप देखोगे इमोजी वाला यहाँ पर जो है विंडो ओपन हो चुका है, जिसके अंदर ढेर सारे इमोजी हैं। आप बारी बारी से इनको यूज कर सकते हो। साथ में अगर आप विंडोज प्लस सेमी कॉलन भी दबा देते हो तो भी जो है यही इमोजी वाली विंडो ही ओपन होती है, जिसके अंदर आपको गिफ्ट भी मिल जाता है, इमोजी भी मिल जाते हैं तरह तरह के। आप इन्हें आराम से यूज कर सकते हो। शॉर्टकट नंबर आठ, इस शॉर्टकट का इस्तेमाल करके आप अपने कंप्यूटर को लॉक कर सकते हो। जनरली दोस्तों हम कंप्यूटर पर काम करते करते थोड़ा थक सा जाते हैं और ऐसे में अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप को थोड़ा सा बंद करके आराम करने का मन करता है। तो अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आप क्या करिए कि बंद करने के बजाय अपने कंप्यूटर को कुछ देर के लिए आप लॉक करके रख सकते हो, जिसके लिए जो है आपको कीबोर्ड से विंडोज के साथ एल बटन को प्रेस करना है। आप अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप को जो है लॉक कर सकते हो। विंडोज के साथ एल बटन को दबाइए तो आपका कंप्यूटर लॉक हो जाएगा और लॉक होने के बाद जो है आप इसके अंदर अपना पासवर्ड और यूजर नेम डाल करके लॉग इन कर सकते हो दोबारा से। शॉर्टकट नंबर नौ, दोस्तों ये शॉर्टकट इतना ज़्यादा कमाल का है कि आप में से हर एक computer user को इस शॉर्टकट के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, जनरली हम लोग क्या करते हैं कि अपने कंप्यूटर में एक ही स्क्रीन को यूज़ करते हैं और एक ही स्क्रीन पर ढेर सारी विंडो पर हम लोग काम करते हैं। जैसे कि अभी के टाइम में हमारे कंप्यूटर में एक ही स्क्रीन है जिसके अंदर जो है मैंने पेंट खोला है, क्रोम ब्राउज़र भी खोला है, photoshop भी खोला है, इसके बाद जो है ms word, paint, ये सारे मैं एक ही डेस्कटॉप पे यानी एक ही स्क्रीन पर काम कर रहा हूँ। लेकिन यहीं पर मैं अपने कंप्यूटर में अगर दूसरी स्क्रीन भी बनाना चाहूँ तो बड़े ही आसानी से बना सकता हूँ, यानी दूसरा डेस्कटॉप भी इसी कंप्यूटर में बना करके आप उस स्क्रीन पर भी सेम काम कर सकते हो। यानी एक ही बार में एक ही कंप्यूटर में दो डेस्कटॉप बना करके यानी दो स्क्रीन बना करके दोनों जगह आप काम कर सकते हो। बहुत ही कमाल का शॉर्टकट ये हमें लगा। तो इस शॉर्टकट को यूज करने के लिए आपको कीबोर्ड से विंडोज बटन को दबा के रखना है और इसके बाद कंट्रोल बटन को दबाना है और इसके बाद जो है आपको कीबोर्ड से डी बटन को दबाना है। विंडोज कंट्रोल और डी, यहाँ पर मैं आपको प्रेस करके दिखाता हूँ। विंडोज कंट्रोल और डी। जैसे ही मैंने विंडोज कंट्रोल और डी बटन को दबाया तो अभी के टाइम में आप देखोगे कि हमारे डेस्कटॉप पे वो सारे के सारे जो हमने विंडो को ओपन किया था सारे के सारे गायब हो चुके हैं, कुछ भी विंडो यहाँ पर ओपन नहीं है। फिर दोबारा से हम किसी दूसरी विंडो पे अगर काम करना चाहें तो यहाँ पर जो है उसको ओपन कर सकते हैं इस तरीके से, या फिर कोई दूसरा ब्राउज़र भी हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद जो है अगर आप यहाँ से स्टार्ट बटन में जा कर के कोई दूसरा प्रोग्राम वगैरह भी ओपन करना चाहो तो ओपन कर सकते हो। यानी हमारे कंप्यूटर में ये दूसरी स्क्रीन खुली हुई है और किसी को पता भी नहीं चलेगा। ये हमारे तब ज़्यादातर काम में आता है जब हम अपने कंप्यूटर में कुछ प्राइवेट काम कर रहे हैं और हम दूसरों को दिखाना नहीं चाहते हैं। तो इस कंडीशन में हम अपने दोस्तों को एक नया डेस्कटॉप इस तरीके से नया स्क्रीन बना करके देख सकते, दे सकते हैं और वो लोग इस स्क्रीन पर काम करेंगे और उन्हें पता नहीं चलेगा कि पीछे भी कोई स्क्रीन है। तो हमने तो नया स्क्रीन बनाना सीख लिया, यानी कि नया डेस्कटॉप बनाना हमने सीख लिया, लेकिन जो पहले वाला डेस्कटॉप है अगर उस पर हमें जाना होगा तो कैसे हम जाएंगे। तो इस कंडीशन में आपको क्या करना है कि विंडोज बटन को दबाना है और फिर से आपको कंट्रोल बटन को ही दबाना है और जो कीबोर्ड में लेफ्ट राइट एरो होते हैं ना, लेफ्ट राइट एरो, उस एरो को दबाना है। मैं यहाँ पर आपको दबा करके दिखाता हूँ, विंडोज कंट्रोल और लेफ्ट एरो मैंने दबाया तो देखिए हमारा पुराना वाला डेस्कटॉप यहाँ पर खुल चुका है, पुरानी वाली स्क्रीन। अब हम इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर हमें नया, जो अभी हमने नया डेस्कटॉप बनाया था, नई स्क्रीन बनाई थी, अगर उसके अंदर जाना है तो यहाँ पर जो है विंडोज़ कंट्रोल और राइट एरो प्रेस करेंगे तो हम उसके अंदर जंप हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप एक डेस्कटॉप से दूसरे डेस्कटॉप में जंप हो जाओगे। हमने जो है नया डेस्कटॉप बनाना और एक डेस्कटॉप से दूसरे डेस्कटॉप में जंप करना, दोनों चीज़ें सीख ली हैं। लेकिन मान लीजिए हमें नया वाला डेस्कटॉप को डिलीट करना है, यानी इसको क्लोज करना है, जो हमने नया डेस्कटॉप बनाया है, तो उसके लिए जो है हमें विंडोज़ बटन को ही दबा के रखना है, कंट्रोल बटन को ही दबा के रखना है और कीबोर्ड में आपको F4 एक बटन होता है, फंक्शन बटन में मिलेगा आपको F4 button, उसको प्रेस करना है। विंडोज कंट्रोल और F4 button जैसे ही आप दबाओगे तो जो आपका नया वाला डेस्कटॉप रहेगा, नई वाली स्क्रीन, वो बंद हो जाएगी, क्लोज हो जाएगी और आपकी पुरानी स्क्रीन खुल जाएगी। यहाँ पर मैं आपको शॉर्टकट दोबारा से बता दूं कि अगर आपको नया डेस्कटॉप बनाना है तो विंडोज कंट्रोल और डी बटन को दबाना है तो नया डेस्कटॉप बन जाएगा। वहीं अगर आपने जो है एक नया डेस्कटॉप बना दिया है लेकिन आप जो है उन दोनों डेस्कटॉप के बीच में जंप करना चाहते हैं, उनमें उसमें जो है स्विच होना चाहते हैं, तो उस कंडीशन में आपको कंट्रोल विंडो बटन को दबा के रखना है और ये जो लेफ्ट एरो है और राइट एरो है इसकी मदद से जो है आप पुरानी डेस्कटॉप में आ सकते हैं और इसकी मदद से आप नए डेस्कटॉप में जा सकते हैं। और अगर आप जो है नए वाले डेस्कटॉप को क्लोज करना चाहते हैं यानी बंद करना चाहते हैं तो उस कंडीशन में मैंने आपको शॉर्टकट बताया था, कंट्रोल विंडोज ये दोनों बटन को दबा लेना है और इसके बाद जो है आपको F4 button को दबाना है। ठीक है, विंडो बटन को दबाइए, कंट्रोल बटन को दबाइए, इसके बाद F4 button को दबाइए तो नया वाला जो है आपका डेस्कटॉप बंद हो जाएगा। इतना आपको ध्यान देना है। शॉर्टकट नंबर 10, दोस्तों ये शॉर्टकट आप में से हर यूजर को जरूर पता होना चाहिए, क्योंकि जनरली होता क्या है कि हम एक ही स्क्रीन पर दो विंडो पर काम करना चाहते हैं। यानी कि मैं ये भी चाहता हूं कि मैं यहाँ पर मेरा ये खुला रहे ms word भी और साथ में जो है मैं Internet पर भी काम करता रहूं। तो इस कंडीशन में हमारा ये शॉर्टकट बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। हम अपने कंप्यूटर में इस विंडो को स्प्लिट कर सकते हैं, साइड में एडजस्ट कर सकते हैं, जिसके लिए जो है आपको कीबोर्ड से विंडोज बटन को दबाना है और यहाँ पर ये जो लेफ्ट बटन है इसको यूज़ करोगे तो ये जो आपकी विंडो है लेफ्ट साइड में एडजस्ट हो जाएगी और राइट बटन को यूज़ करोगे तो राइट साइड में एडजस्ट हो जाएगी। चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पर जो है सबसे पहले इस ब्राउज़र को लेफ्ट साइड में एडजस्ट करता हूँ विंडोज़ के साथ लेफ्ट एरो से। देखिए ये यहाँ पर जो है एडजस्ट हो चुका है। अब ये हमसे पूछ रहा है कि दूसरी जगह पर आप कौन सी विंडो को ओपन करना चाहते हो, तो यहाँ पर मैं ms word को ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए हमने एक ही डेस्कटॉप पे दो विंडो पर इस तरीके से हम काम कर सकते हैं। और लास्ट में दोस्तों एक और टिप्स आपको बताता चलूं, अगर आप कीबोर्ड से विंडोज बटन दबा के अप एरो बटन को दबाते हो तो ये जो आपने विंडो खोली है इसको आप ऊपर की साइड में स्प्लिट कर सकते हो और डाउन एरो अगर दबा देते हो तो नीचे की साइड में आप स्प्लिट कर सकते हो। जैसे कि मैं दिखा देता हूँ आपको।
सबसे पहले तो हम जो है इस ब्राउज़र को ऊपर की साइड में एडजस्ट करेंगे, विंडोज़ के साथ अप एरो बटन को दबाएंगे तो देखिए ऊपर की साइड में एडजस्ट हो चुका है और हम नीचे की साइड में कोई दूसरी विंडो को भी यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर हमको इसे नीचे यूज़ करना है, नीचे सेट करना है तो डाउन को दबा देंगे तो नीचे की साइड में एडजस्ट हो जाएगा ये वाली विंडो और इसके अंदर जो है हम लोग कोई दूसरी विंडो को भी इस तरीके से ओपन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको 10 ऐसे शॉर्टकट बताए हैं जो बड़े ही काम के आप सभी के लिए हैं और यकीन मानिए जितने लोग नए होते हैं, जो नए कंप्यूटर सीख रहे होते हैं, उनमें से 90% लोग ऐसे होते हैं जिनको इसके बारे में पता ही नहीं होता है और वो लोग कंप्यूटर सीख के निकल भी जाते हैं फिर भी उनको इसके बारे में नहीं पता होता है क्योंकि काफ़ी सारे कंप्यूटर इंस्टीट्यूट वाले इसके बारे में बताते ही नहीं है। मैं यहाँ पर कंप्यूटर वालों की इंसल्ट नहीं करना चाहूँगा, अब वो किस कारण से नहीं बता पाते हैं ये मुझे नहीं पता है, लेकिन जनरली यही होता है कि 90% लोग ऐसे होते हैं जो कंप्यूटर तो सीख लेते हैं लेकिन इनके बारे में उनको जो है नॉलेज ही नहीं है। तो ये वीडियो अगर आपने पूरा देखा होगा तो ये जो मैंने आपको कंप्यूटर के 10 बड़े ही काम के shortcut keys के बारे में बताया है ये आपको अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। इसी तरीके से और भी शॉर्टकट आते रहेंगे हमारे चैनल पर, अगर आप उनको भी देखना चाहते हो तो चैनल को अभी जो है सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है तो सब्सक्राइब कर लो। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दो, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दो ताकि उनका भी फायदा हो सके। और मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।